डियर स्टूडेंट्स, पिछले चैप्टर में हमने जानते रेशा ऊन के बारे में, उसका इतिहास और ऊन के प्राप्ति के साधन, जिसमें विभिन्न प्रकार के साधनों से जहाँ से ऊन हमें प्राप्त होती है, जैसे भेड़ों से प्राप्त ऊन के बारे में, बकरी से प्राप्त ऊन के बारे में आदि बारे में पढ़ा था। इस बार हम ऊन का श्रेणीकरण, ऊन की ऊनी वस्त्रों के प्रकार और ऊनी वस्त्रों की विशेषताओं के बारे में पढ़ेंगे। ऊनी वर्ग, ऊन का श्रेणीकरण कैसे किया जाता है? जैसे भेड़ों से, भेड़ों की जो किस्म होती है उनसे प्राप्त ऊन को हम निम्नलिखित चार श्रेणियों में वर्गीकृत कर सकते हैं, क्लासीफाई कर सकते हैं। पहला, प्रथम श्रेणी का ऊन यानी class one wool, merino wool जो है, जिसे मैरिनो ऊन कहा जाता है, प्रथम श्रेणी की ऊन के अंतर्गत आती है। ये मैरिनो जाति की भेड़ों के बालों से प्राप्त की जाती है और सर्वप्रथम मैरिनो जाति की भेड़ों को स्पेन में गडरियों द्वारा पाला जाता था। इसके बालों से बने ऊनी वस्त्र उत्कृष्ट कोटि के और सर्वश्रेष्ठ होते हैं। यहाँ पर हमने एक चित्र बताया है जिसमें एक भेड़ के शरीर से प्राप्त विभिन्न श्रेणी के ऊनों के बारे में हमने कहा है कि पहली श्रेणी का जहाँ एक लिखा हुआ है वहाँ पर अच्छी क्वालिटी के ऊन प्राप्त होते हैं और जिस तरह से जैसे जैसे नीचे वाला जो पोर्शन होता है उससे क्वालिटी और भी डाउन हो जाती है। मैरिनो ऊन के रेशों की लंबाई जो है एक से पाँच इंच तक होती है। इसके रेशे छोटे होते हुए भी अत्यंत प्रत्यास्थ, कोमल, मजबूत, सूक्ष्म, महीन, बारीक और सौंदर्ययुक्त होते हैं। द्वितीय श्रेणी का जो ऊन है, इस श्रेणी के अंतर्गत ऊन के रेशों की प्राप्ति जिन भेड़ों से होती है वे मूलतः इंग्लैंड, स्कॉटलैंड, आयरलैंड और वेल्स में पाए जाते हैं। द्वितीय श्रेणी के ऊन के उत्तम किस्म के होते हैं, परंतु ये मैरिनो ऊन के बराबरी नहीं कर सकते। इनके रेशों की जो लंबाई है वो दो से चार इंच लंबे होते हैं और इनमें शल्कों की जो संख्या है बहुत अधिक परंतु मैरिनो से कम पाई जाती है। तृतीय श्रेणी के जो ऊन है, क्लास थ्री वूल जिसे कहा जाता है, यानी जिन भेड़ों से प्राप्त की जाती है मूलतः इंग्लैंड और अमेरिका के हैं। इनके रेशे चार से अट्ठारह इंच तक लंबे, मोटे, रुक्ष, खुरदुरे, कड़कीले एवं कड़े होते हैं। इनमें शल्कों एवं घुमावों की संख्या काफ़ी कम होती है। चतुर्थ श्रेणी का जो ऊन है, क्लास फोर वूल, जिसमें मिली हुई जाति की भेड़ों से प्राप्त होती है और इनके रेशे की लंबाई जो है एक से सोलह इंच तक होती है और ये रेशे क्लास थ्री के कंपैरिजन में भी अगर हम करें तो बहुत ज़्यादा कड़े, चिकने, बालों के समान व अधिकतर चमकी अधिकतर चमकीले होते हैं। रेशों में शल्कों एवं घुमावों की संख्या जो है बहुत ही कम यानी एक से दो तक ही होती है। इनमें पर्याप्त मजबूती, लचीलापन, प्रतिस्कंदता, शिकन प्रतिरोधकता एवं प्रत्यास्थता का सख्त अभाव होता है। अब हम बात करें ऊनी वस्त्रों के प्रकारों के बारे में। ऊनी वस्त्र के की प्रक्रिया जानने से पूर्व अगर हम ऊनी वस्त्रों को जानें तो हमें वस्त्र निर्माण की प्रक्रिया को समझने में भी आसानी होगी। गर्म ऊनी वस्त्रों को मुख्यतः हम दो भागों में बांट सकते हैं, वस्टेड और ऊनी धागे। वस्टेड यानी वुलन फैब्रिक ऊनी वस्त्र और दूसरा वस्टेड फैब्रिक। ऊनी वस्त्र या वुलन फैब्रिक, ऊनी वस्त्र छोटे छोटे रेशों से तैयार किए जाते हैं। रेशों को गूंदने के पश्चात सीधे ही कताई कर दी जाती है। इनकी बटाई भी कम ना के बराबर की जाती है, जिनसे वस्त्र कम मजबूत होते हैं। इन पर हल्की डिज़ाइन व बुनाई की सहायता से वस्त्र बनाए जाते हैं, जो कि देखने में भी आकर्षक लगते हैं।
वस्त्र में दबाव पड़ने पर ये खींचे जाते हैं, फलतः वस्त्र ढीले हो जाते हैं, इनके सतह पर रोए उठ जाते हैं, इसलिए फुज्जेदार भी दिखते हैं। इन पर स्त्री भी ज़्यादा टिकाऊ नहीं होती, ये वस्त्र खूब गर्माहट प्रदान करते हैं। इनसे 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 काफ़ी मूल्यवान बनियान, चम शॉलें, पुलोवर्स, कार्डिगन आदि बनाए जाते हैं। वस्टेड धागे जो होते हैं, वो काफ़ी लंबे रेशों की को अलग छाट कर रख दिया जाता है। रेशों की बुनाई के पश्चात कंघी की जाती है, जिनसे रेशे पूर्णतः समानांतर हो जाते हैं, एक सीधे हो जाते हैं। इनकी सघन बुनाई द्वारा आकर्षक डिज़ाइन के परंतु हल्के मजबूत टिकाऊ वस्त्र बनते हैं। चूँकि ये रेशे लंबे, मजबूत और उत्तम कोटि के होते हैं, अतः इनसे गर्म सूट, चेस्टर, जैकेट, ओवरकोट आदि मूल्यवान वस्त्र बनाए जाते हैं। अब यहाँ पर हम देखें दोनों के अंतर, जो अंतर है, काफ़ी अंतर है। ऊनी और वस्टेड यार्न में अंतर होता है। जैसे ऊनी वस्त्र ऊनी वस्त्र जो है वुलन फैब्रिक्स, ये छोटे रेशों से तैयार किए जाते हैं, जबकि वस्टेड जो है वो लंबे रेशों से तैयार किए जाते हैं। इसी तरह से यदि हम देखें तो ऊनी वस्त्र घुंघराले घुंघराले होते हैं, रेशे उसमें सीधे होते हैं। तीसरा जो है केवल बुनाई की प्रक्रिया के द्वारा ही रेशों को समानांतर किया जाता है, तत्पश्चात सीधे ही कताई कर दी जाती है, जबकि वस्टेड में रेशों को बुनाई के पश्चात कंघी करने की प्रक्रिया द्वारा इन्हें समानांतर किया जाता है। वुलन रेशे आंशिक रूप से समानांतर होते हैं, जबकि वस्टेड यार्न्स जो हैं वो पूर्णतः समानांतर होते हैं। इनमें बटाई की अधिक आवश्यकता नहीं होती है, जिससे ऐंठन कम होती है और इन्हें वस्टेड को अच्छी तरह से बटा जाता है, जिसके कारण इनमें ऐंठन अधिक होती है। वुलन रेशे कम मजबूत होते हैं, जबकि ऊनी रेशे वस्टेड यार्न्स जो हैं वो ज़्यादा मजबूत और टिकाऊ होते हैं। इस तरह से हम देखें तो ऊनी वस्त्र जो है वो वुलन्स वगैरह में काम में लिए जाते हैं, जबकि और लेकिन ये भारी होते हैं, जबकि वस्टेड यार्न्स जो हैं वो हल्के होते हैं। इसी तरह से हम प्रेस का भी इफ़ेक्ट देखें तो ऊनी वस्त्रों पर गर्म इस्त्री टिकाऊ होती है और टिकाऊ होती है, लेकिन इतनी ज़्यादा टिकाऊ नहीं होती, जबकि वस्टेड यार्न पर अगर प्रेस की जाए तो वो काफ़ी समय तक टिकाऊ रहती है। ऊनी वस्त्रों की बुनाई ढीली होती है, इसलिए इन पर आकर्षक डिज़ाइन के वस्त्र नहीं बनाए जा सकते। इनमें बुनाई सघन होती है, अतः आकर्षक डिज़ाइन के वस्त्र बनाए जा सकते हैं, जैसे कि वस्टेड में। इसी तरह से दबाव पड़ने पर ऊनी वस्त्र जो है वो उनका आकार बिगड़ जाता है, रेशे खिंच जाते हैं, जो पुनः अपनी आकृति नहीं प्राप्त कर सकते। जबकि दबाव पड़ने पर इनका आकार नहीं बिगड़ता है वस्टेड का, साथ ही ये शीघ्रता से अपनी आकृति प्राप्त कर लेते हैं। इस तरह से हम देखें तो दोनों के अंदर काफ़ी अंतर होता है। अब हम बात करते हैं ऊन का उत्पादन कैसे किया जाता है, जिसमें हम छोटा थोड़ा सा ही करेंगे। जैसे सबसे पहले भेड़ों से ऊन काट कर एकत्र करना, जिसमें सबसे पहले ऊन को उतारने की प्रक्रिया की जाती है, जिस, जो कि मार्च और सितंबर माह में की जाती है। कहीं कहीं ऊन की कटाई वर्ष में तीन बार भी की जाती है। इसके पश्चात हाथों द्वारा ये जो कटाई है, हाथों द्वारा की जाती है और मशीनों के द्वारा की जाती है। उसके बाद इनका छटाई और श्रेणीकरण किया जाता है। एक ही पेड़ के शरीर से लगभग पंद्रह से बीस श्रेणियों की ऊन प्राप्त होती है, जैसे कि हमने पिछले चित्र में भी दिखाया था। अतः छटाई का कार्य कुशल एवं निपुण व्यक्तियों द्वारा किया जाता है। एकत्रित ऊन की किस्म, लंबाई, बारीकी, प्रत्यास्थता, मजबूती, सूक्ष्मता एवं कोमलता के आधार पर विभिन्न श्रेणियों में छांटकर अलग किया जाता है। लंबे एवं सूक्ष्म ऊन को वर्स्टेड बनाने हेतु अलग रखा जाता है। ऊन की श्रेणीकरण हेतु भारत सरकार द्वारा एगमार्क स्कीम में scheme of agriculture products grading and marketing act 1937 and rules 1961 निम्नलिखित श्रेणियों में दी गई है। लंबाई के आधार पर श्रेणीकरण को हम देखें तो यानी लेंथ ग्रेड स्पेसिफिकेशन, इसमें दो इंच तक के ऊनी के रेशो को एक अक्षर जैसे ए बी सी डी आदि से दर्शाया जाता है। दो से चार इंच ऊनी के रेशो को दो अक्षर जैसे A A B B C C D D आदि से दर्शाया जाता है। दूसरा होता है बारीकी या महीनता के आधार पर श्रेणीकरण किया जाता है, यानी फाइननेस ग्रेड स्पेसिफिकेशन उसमें इस प्रकार से किया जाता है, जैसे एज श्रेणी का जो है वो बहुत ही फाइन है। यहाँ पर हमने चित्र के द्वारा भी इसको दर्शाया गया है। ए श्रेणी का फाइन होता है जिसके माइक्रोन सीमा जो है तैंतीस पॉइंट पाँच है और इसको क्वालिटी वाइज देखें तो फोर्टी एट प्लस इसको क्वालिटी दी जाती है। That means the best quality जो है वो ए श्रेणी का ऊन होता है। दूसरा जो है बी श्रेणी का ऊन यानी मीडियम क्वालिटी जिसमें माइक्रोन सीमा चौंतीस से लेकर उनचालीस तक होती है, जिसे फोर्टी से फोर्टी एट तक की क्वालिटी दी जाती है। सी क्लास यानी लेस मीडियम 39.5 से लेकर 43 तक, जिसको 36 से लेकर 40 क्वालिटी में डिवाइड किया जाता है। डी यानी कोर्स वूल जो होती है बहुत ही रफ होती है, 43 एंड अबव इसकी माइक्रोन सीमा होती है और यहाँ पर गुण जो है इसका बत्तीस से नीचे होता है। अतः एक किस्म की ऊन प्राप्ति के लिए ऊन की बारीकी तैंतीस पॉइंट पाँच माइक्रोन पर व्यास होनी चाहिए और जैसे जैसे ऊन के व्यास में वृद्धि होती है वैसे वैसे उसकी क्वालिटी जो है वो धीरे धीरे घटती जाती है। अब उसके बाद इसकी सफाई एवं धुलाई की जाती है। छटाई एवं स्तर, छटाई एवं स्तर निर्धारण के पश्चात ऊन की सब सफाई और धुलाई की जाती है, जिसमें साबुन के घोल के द्वारा वाष्पित घोल और कार्बोनाइजिंग प्रक्रिया के द्वारा इसको साफ किया जाता है और उसके बाद इसमें सुखाने की प्रक्रिया की जाती है। इन्हें सुखाया जाता है, जिस प्रकार बालों को सुखाया जाता है इन्हें भी सुखाया जाता है और उसके बाद तेल लगाने की प्रक्रिया, ऑयलिंग प्रक्रिया की जाती है, क्योंकि धुलाई के वक्त उनमें सूखापन आ जाता है। उसके बाद ब्लेंडिंग की जाती है, मिश्रित करना, यानी इस प्रक्रिया के द्वारा विभिन्न किस्म की जो ऊन रेशों को मिश्रित किया जाता है ताकि ऊन की मजबूती को बढ़ाया जा सके।
इसके बाद इनमें बुनाई करना, कॉम्बिंग करना, कंघी करना, खींचना और स्पिनिंग करना की जाती है और उसके अंत में बुनाई की जाती है, चाहे वो ऊनी वस्त्र वस्त्र बनाने हो या वस्टेड वस्त्र बनाने हो, उसकी ऊनी वस्त्र की बुनाई की जाती है। और उसके बाद उसकी भराई करना, फुलिंग करना, जब वस्त्र बनकर तैयार हो जाते हैं तो इनकी भराई की जाती है। भराई से इनकी रचना सघन हो जाती है और वस्त्र और भी आकर्षक दिखते हैं। साथ ही इनमें ब्लीचिंग और रंगाई की प्रक्रिया भी की जाती है। डिपेंड करता है किस तरह के हमें रंगों का उपयोग करना है और किस तरह से इनको इनके रूप को बनाना है। और उसके अंत में परिसज्जा और परिष्कृति की जाती है। अब हम बात करते हैं ऊन की विशेषताओं के बारे में। ऊन की जो विशेषताएँ, भौतिक विशेषता को यदि हम देखें तो ऊन एक प्रोटीन का सोर्स है। इसके अंदर प्रोटीन बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है, जिसके अंदर कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन के अतिरिक्त सल्फर भी पाया जाता है। ये सभी तत्व आपस में मिलकर केराटिन का निर्माण करते हैं। एक प्रकार का प्रोटीन है केराटिन, इसका निर्माण किया जाता है। इसमें कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और सल्फर का प्रतिशत इस प्रकार से पाया जाता है। जैसे कार्बन का प्रतिशत जो है फोर्टी नाइन परसेंट पाया जाता है, oxygen is twenty four percent, nitrogen सोलह परसेंट, हाइड्रोजन सात परसेंट और सल्फर चार परसेंट पाया जाता है। अब यहाँ पर हम सूक्ष्मदर्शी रचना और रूप को देखें, माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर और ऊन को, इसके रूप को देखें तो ऊन के रेशों में अनियमितता एवं टेढ़े मेढ़े इरेगुलर दिखाई देते हैं। यह मध्य भाग से थोड़ा गोलाकार एवं दोनों सिरों से निकुल नुकीला होता है। इसमें परतें पाई जाती है। पहली बाहरी परत या क्यूटिकल जिसे कहा जाता है, क्यूटिकल ऊनी वस्त्र की सबसे बाहरी परत है और यह रेशों को सुरक्षा प्रदान करने का कार्य करती है। इसे सुरक्षात्मक लेयर भी कहा जाता है। इसमें शल्कों की संख्या पाई जाती है और शल्कों की संख्या जो है हज़ार से लेकर चार हज़ार प्रति इंच भी होती है। मध्यम परत जो है मिडिल लेयर और कॉर्टेक्स जिसे कहा जाता है, ऊनी वस्त्रों में ऊनी रेशों की मध्य की परत है। यह बहु बहु कोशिकाएँ होती हैं, यानी इसमें बहुत सारे सेल्स होते हैं, वह रेशों के मुख्य भाग बनाते हैं। इसमें रंग वर्णक मेलानिन नामक पिगमेंट पाया जाता है, जिससे रेशों का रंग प्रभावित होता है। तीसरी जो अंदर वाली जो लेयर है, जिसे अंतःपरत या मेडुला भी कहा जाता है, ऊनी रेशों को अंतःपरत या मेडुला जो कहलाती है, यह गोलाकार होता है। इसके मध्य में एक खोखली नलिका होती है, परंतु सभी ऊनी रेशों में ये आवश्यक रूप से, रूप से नहीं पाए जाते हैं। व्यास जो है ऊनी रेशों को औसतन व्यास जो है एवरेज यदि हम देखें तो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो फाइव से लेकर point zero zero one five inch होता है। लंबाई को यदि हम देखें तो ऊनी रेशों की लंबाई जो सामान्यतः है एक से चार इंच तक होती है, परंतु कभी-कभी इससे बहुत लंबे रेशे यानी सात से आठ इंच तक के बाल रेशे भी प्राप्त किए जा सकते हैं। चमक भेड़ों की किस्म, जाति, आहार, उनका स्वास्थ्य, उद्गम और जलवायु से ऊन की चमक प्रभावित होती है। उत्तम कोटि के ऊन को कम परंतु अनोखी चमक होती है।
निम्न कोटि की ऊन अत्यधिक चमक व कभी कभी आपत्तिजनक चमक भी होती है। रंग, ऊनी रेश प्राकृतिक रूप में विविध रंगों में उपलब्ध होता है। इसका रंग सफ़ेद, ग्रे, भूरा और कभी कभी काला होता है। रेशों के मध्य परत कॉर्टेक्स में वर्णक मेलेनिन पिगमेंट पर इसका रंग का प्रभाव पड़ता है। मजबूती जो है ऊनी रेशे निर्बल होते हैं। भीगने के पश्चात इनकी मजबूती 25 परसेंट से लेकर 30 परसेंट तक और भी कम हो जाती है, जबकि हमने पिछले उसमें देखा था कपास का जो है वो भीगने पर उसकी मजबूती बढ़ जाती है। अतः ऊनी वस्त्र धोते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि इसे तना सामर्थ्य भी कम होता है और इसे अच्छे से घोल में भी डुबोकर धोना चाहिए। ऊनी रेशों को अपना मौलिक आकार व आकृति प्राप्त करने का अद्भुत विलक्षण गुण विद्यमान रहता है। यह अपने मौलिक लंबाई से 30 परसेंट से 40 परसेंट अधिक खिंच जाने के पश्चात भी वास्तविक स्थिति में आ जाते हैं। प्रतिस्कंदता को देखें तो ऊनी रेशों में सभी प्राकृतिक रेशों की अपेक्षा प्रतिस्कंदता का गुण अधिक पाया जाता है। इसे कितने भी दबाकर अथवा मोड़कर रखा जाए, ये वापस से अपने पुनः अपनी शेप में आ जाते हैं। आर्द्रता प्रतिधारण एवं अवशोषकता, यानी ऊनी वस्त्रों में तीस परसेंट तक वातावरण से नमी नमी सोखने का गुण रहता है। इसके बावजूद भी ये वस्त्र गीले नहीं दिखते हैं। शिकन प्रतिरोधकता, ऊनी रेशे शिकन प्रतिरोधी होते हैं, इसमें शिकन नहीं पड़ती है। इसमें प्रतिस्कंदता एवं प्रत्यास्थता का अद्भुत गुण विद्यमान रहता है, जिसके कारण कुचलने के पश्चात भी ये पूर्ववत वापस अपनी शेप में आ जाते हैं। सफाई और धुलाई धुलाई को हम देखें तो ऊनी रेशों पर शलके पाई जाती हैं, जिससे इसके वस्त्र की जो सतह है वो खुरदुरी होती है। इस कारण धूल कण, मिट्टी, गंदगी इसमें फंस जाती है। अतः इसकी धुलाई करना, इनकी धुलाई आवश्यक है और इन्हें नर्म ब्रश से ही इनको धोया जाना चाहिए। धूप और सूर्य का प्रकाश देखें तो ऊन के रेशों पर धूप एवं प्रकाश का बुरा प्रभाव पड़ता है। सूर्य की पराबैंगनी किरणें ऊनी रेशों की गुणवत्ता का ह्रास कर देते हैं, जिससे रेशे कमज़ोर पड़ जाते हैं। इसलिए ऊनी वस्त्रों को सुखाते समय उन पर एक पतला कपड़ा डाल देना चाहिए। रगड़ का प्रभाव उन पर बहुत ज़्यादा पड़ता है। रबड़, रगड़ से ये रेशे निर्बल पड़ जाते हैं और ख़राब हो जाते हैं। सूखे एवं ताप का जो प्रभाव है, ऊनी वस्त्रों का सूखे ताप का बुरा और हानिकारक प्रभाव पड़ता है और गर्म इस्त्री से भी ये रेशे खराब हो जाते हैं। फफूंदी का प्रभाव ऊनी वस्त्रों पर फफूंदी का आक्रमण नहीं होता, परंतु यदि इन्हें नम वातावरण पर लंबे समय तक रखा जाए तो इन पर फफूंदी लग जाती है। हीट कंडक्टिविटी, ऊन की गर्माहट, ये एक बहुत ही बड़ा इसमें गुण पाया जाता है। ऊनी वस्त्र ऊष्मा के कुचालक होते हैं, अतः ये सर्दी में त्वचा को गर्म रखते हैं, इसलिए सर्दी के पर पहाड़ी इलाकों एवं ठंड प्रदेशों में उत्तम और उपयुक्त परिधान ये कहलाते हैं। ऊनी रेशों में शल्कें एवं लहरें पाई जाती है, जैसा कि हम इस चित्र में दिखा रहे हैं। ऊनी वस्त्र में शल्कें और लहरें पाई जाती हैं। हवा इनमें फंसकर छोटे छोटे पॉकेट्स जैसी एक रचना बनाती है। ये हवा जब की जेबें जो हैं ऊष्मा चालकता में अवरोध उत्पन्न करते हैं और वस्त्र में उष्णता प्रदान करने का गुण देते हैं। जिन ऊनी रेशों में जितने अधिक लहरें एवं शल्कें पाई जाती है वे उतनी ही गर्म होते हैं। मेरिनो ऊन में सबसे ज़्यादा लहरें व शल्कें पाई जाती हैं, इसलिए मेरिनो वूल सर्व सर्वश्रेष्ठ ऊन कहलाता है।
फेल्टिंग जो है, ऊनी वस्त्र अधिक नमी, गर्मी एवं दबाव के संपर्क में आकर आपस में जुड़ जाते हैं, वे नमदा का रूप धारण कर लेते हैं। इस प्रक्रिया को नमदा बनाना या फेल्टिंग कहा जाता है। यानी ऊन की अगर विशेषताओं को हम देखें, एक दृष्टि में नज़र डालें तो हम देखेंगे कि इसके अंदर कैरेटिन पिगमेंट पाया जाता है, इनकी तीन परत परत होती है। व्यास जो है पॉइंट जीरो जीरो फाइव से लेकर zero zero one five point zero zero one five inch होता है, लंबाई एक से चार इंच और कभी कभी सात से आठ इंच भी हो जाती है। चमक उत्तम कोटि में कम चमक और निम्न कोटि में अधिक चमक पाई जाती है। रंग सफ़ेद से लेकर सफ़ेद काला भूरा होता है। मजबूती कमज़ोर होते हैं। प्रत्यास्थता लेकिन बहुत अच्छी पाई जाती है। आर्द्रता परिधारण क्षमता तीस परसेंट तक होती है। शिकन प्रतिरोधकता जो है बहुत अधिक पाई जाती है। धुलाई बहुत ही कठिन होती है और इन्हें साफ करना बहुत आवश्यक होता है। रगड़ से ही खराब हो जाते हैं। धूप का प्रभाव भी इन पर नेगेटिव पड़ता है, हानिकारक पड़ता है। और इसमें उष्ण, उष्मा का जो चालकता है वो कुचालक होते हैं और गर्माहट प्रदान करते हैं। Thank you.